है दोस्तों, welcome to the TechDesign Study। तो आज हम लोग देखने वाले हैं अंडरकट और slider angle cam angle calculation के बारे में देखेंगे, कैम पिन जिससे स्लाइडर को हम मूवमेंट करवाते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं एक चीज़ देख लेता हूँ कि सबसे पहले आवाज़ आ रही है नहीं, आवाज़ बहुत प्रॉपर तरीके से आ रही है, गुड, वेरी गुड। अगर आपको लाइव चैटिंग करना है तो आपको पहले चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ओके। चलिए, तो यहाँ पर आज हम लोग देखने वाले हैं अंडरकट। बेसिकली अंडरकट होते क्या है, ठीक है, किसी भी कंपोनेंट के अंदर अंडरकट क्या होता है, ठीक है। तो अंडरकट बेसिकली कोई भी एक्सट्रूजन बोल सकते हो या प्रोट्रूशन बोल सकते हो, या फिर कोई भी आ, ऐसा कोई पार्ट जो कि किसी पार्टिंग लाइन के कंपोनेंट की पार्टिंग लाइन के परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो देखो पार्टिंग लाइन है ये, तो इसको कंपोनेंट की पार्टिंग लाइन यहाँ पर होगी, ठीक है। तो इसके लिए क्या है, ये परपेंडिकुलर है। देखो इसको मैं अगर जूम करके आपको बताऊं, ठीक है, ये देखो, ठीक है, इसके क्या है, ये परपेंडिकुलर है। तो ये इसका जो इजेक्शन का पुल डायरेक्शन है, तो बेसिकली पुल डायरेक्शन में ये रुकावट पैदा करेगा, रुकावट पैदा करेगा। सिंपल सी बात है, देखो अगर मैं इसको निकालता हूं तो ये रुकावट पैदा करेगा ना यहाँ पर, तो ये कहलाएगा अंडरकट। तो अंडरकट बेसिकली हमारे पास मोल्ड में, मोल्ड टेक्नोलॉजी के अंदर दो तरह के अंडरकट होते हैं। कौन कौन से, एक्सटर्नल अंडरकट और इंटरनल अंडरकट, ठीक है। कौन सा है, एक्सटर्नल अंडरकट और इंटरनल अंडरकट, ठीक है। देखो यहाँ पर ये दिख रहा है, जो कंपोनेंट की सरफेस की इनर साइड पे है ना, तो उसको बोलते हैं एक्सटर्नल इंटरनल अंडरकट, ठीक है। जो कंपोनेंट की इनर सरफेस पे अगर आपको मिलेगा तो उसको बोलेंगे इंटरनल अंडरकट। यहाँ पर जो ये वाला अंडरकट है ये क्या है, एक्सटर्नल अंडरकट, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख रहा है, देखो ये इंटरनल है, थोड़ा सा जूम करके दिखा दूं अगर आपको ठीक से नजर नहीं आएगा, अगर आप कम क्वालिटी में अगर देख रहे हो तो। इंटरनल अंडरकट ये रहा अंदर वाला, ठीक है, एक्सटर्नल अंडरकट ये रहा बाहर वाला, ठीक है। तो आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि इंटरनल और एक्सटर्नल अंडरकट क्या होता है, ठीक है ना। चलो, तो आज हम उसके कैलकुलेशन की कुछ थ्योरी देखने वाले हैं, मतलब थ्योरी देखेंगे जिसमें हम कैलकुलेशन भी हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लोगे तभी आप मुझे लाइव चैटिंग में आप मुझसे बात कर सकते हो, ठीक है। तो लाइव चैटिंग में मैं एक बार देख लेता हूँ कौन कौन अवेलेबल है। आशीष जायसवाल जायसवाल भी जी बोल रहे हैं good evening, very very good evening, ठीक है। तो आज जो हमारा टॉपिक है बहुत ही कमाल का टॉपिक है, ठीक है। इसमें हम लोग देखने वाले हैं कि किस तरह से एंगल को हम लोग कैलकुलेट करते हैं किसी भी कैंपेन के लिए, ठीक है। तो चलिए, तो अंडरकट मैंने आपको बताया, मतलब undercut are those feature in an ejection mould, ठीक है, in an ejection mould part that prevent its ejection from the mould, ठीक है। सिंपल सा इसका डेफिनेशन है, ठीक है। जब स्ट्रेट पुल होता है किसी मोल्ड को तो ये क्या हो, रुकावट पैदा करता है, तो इसको हमको निकालने के लिए, इजेक्ट करने के लिए कुछ मैकेनिज्म की आवश्यकता पड़ती है, ये उसका जरूरत होती है, ठीक है। चलो, तो एक्सटर्नल अंडरकट के लिए हम लोग यूज करते हैं स्लाइडर, ठीक है। इंटरनल अंडरकट के लिए हम लोग यूज करते हैं, जनरली अगर मैं बात करूं तो इसके लिए एक्सटर्नल अंडरकट के लिए स्लाइडर यूज करते हैं, इंटरनल अंडरकट के लिए हम लोग यूज करते, करते हैं लिफ्टर, ठीक है ना। तो इंटरनल और एक्सटर्नल दो चीज हो गई। चलिए, तो एक्सटर्नल अंडरकट के लिए जो हम लोग करते हैं, अब इसमें सबसे पहली चीज होती है स्प्लिट, ठीक है ना। अगर हमारे पास ये कंपोनेंट है, ये कंपोनेंट आइडेंटिकल कंपोनेंट है, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखो ये कंपोनेंट दिख रहा है। अगर मैं एक काम करता हूं, मैं Nx Unigraphics खोल लेता हूं, वहां पर जो कंपोनेंट मैं आपको कुछ बताऊंगा तो आपको उसमें एक्सटर्नल और इंटरनल अंडरकट भी मैं आपको शो कर देता हूं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर पहले थोड़ा सा समझते हैं कि बेसिकली जो पार्टिंग लाइन दिख रही है, Nx Unigraphics को ओपन होने देते हैं, तब तक मैं आपसे चैटिंग कर लेता हूँ, ठीक है। चलिए बताइए कोई भी क्वेश्चन है। सर पार्ट का वेट निकालने के लिए रनर का डाया कैसे निकालें, प्लीज बताइए थोड़ा सा। देखो वो बेसिकली फॉर्मूले से कैलकुलेशन से ही होता है, लेकिन उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इस कारण से मैं इसको अभी नहीं बता पाऊंगा। आज जिस चीज़ के ऊपर हम लोग कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं उसके ऊपर हम लोग बात करते हैं। सर मैंने आपको मोल्ड बेस भेजा था व्हाट्सएप पर, आप उसको लाइव पर एक्सप्लेन करके बताएं प्लीज़। चलिए मोल्ड बेस आपने भेजा होगा, एच एम जी, मुझे आपका नाम नहीं पता, ठीक है। Nx Unigraphics ओपन हो चुका है। यहाँ पर हमारे पास पहले से एक कंपोनेंट अवेलेबल है, देख लेते हैं। यहाँ पर मेरे पास कंपोनेंट है, ठीक है। इसको मोल्ड को खोल लेते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर हमारे पास ये कंपोनेंट है, ठीक है। इसके अंदर जो अंडरकट है वो बताइए कौन सा अंडरकट है इसके अंदर। अगर मैं कंट्रोल एच करके इसका सेक्शन व्यू काट के दिखाऊं आपको तो देखो इसके अंदर अंडरकट कौन सा है, इसके अंदर कौन सा अंडरकट है, इंटरनल अंडरकट, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि ये सर कंपोनेंट के ये इनर फेस पे है, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, इंटरनल अंडरकट। कितने अंडरकट है देखो इसके अंदर, एक दो तीन चार पांच। अब मैं आपको बता रहा था कि निकलने में प्रॉब्लम क्रिएट करता है, निकलने में क्या करता है, ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ठीक है। अच्छा, अगर मैं इसको एक्सट्रूड कर दूं, ठीक है, और यहाँ पर मैं इसको इसकी कोर और केविटी को क्रिएट कर दूं, जैसे कि इसका कोर और केविटी बन गया, ठीक है। यहाँ से अगर मैं इसको हटाऊं, कंपोनेंट को भी अगर हटाऊं, ठीक है, कंपोनेंट को नहीं हटाते, चलो तो देखो यहाँ पर ये दिख रहा है, कंट्रोल एच करके देखते हैं इसको, ये देखो तो ये वाला अगर मैं कंपोनेंट को निकालूंगा, यहाँ से अगर कंपोनेंट को मैं पुल करता हूं तो ये कंपोनेंट के इस हिस्से को तोड़ देगा ना, तोड़ देगा, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, अंडरकट कहलाता है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसकी बात नहीं करते, अभी हम लोग किसी दूसरी चीज की बात करेंगे। उसके लिए मैं न्यू फाइल ले लेता हूँ और इसको मैं कर देता हूँ ओके, ठीक है। यहाँ पर कोई कंपोनेंट अगर हमारे पास अवेलेबल है तो देख लेते हैं, ठीक है। वन मिनट, ठीक है, यहाँ पर बॉबिन का कंपोनेंट है हमारे पास, ठीक है, इसको देख लेते हैं। देखो यहाँ पर हमारे पास ये कंपोनेंट अवेलेबल है, ठीक है ना। आ, इसको जो उसकी स्क्रीन को मैं ब्लैक कर लेता हूँ तो आपको यहाँ पर ये जो कुछ इन्फॉर्मेशन है कोर्सेज के बारे में वो आपको क्लियर दिखेगी, ठीक है। तो ये बॉबिन का कंपोनेंट है, इसके अंदर भी एक अंडरकट है, लेकिन इसका अंडरकट कैसे पता चलेगा हमको, कंट्रोल एच करके देखते हैं। यहाँ पर देखो इसके अंडरकट कौन सा है, देखो ये वाला पोर्शन दिख रहा है आपको, ये इसका अंडरकट है, ये वाला पोर्शन दिख रहा है इसका, ये अंडरकट है। इसको हम ये आइडेंटिकल कंपोनेंट है, चारों तरफ से क्या है, आइडेंटिकल है। तो इसके लिए हम लोग क्या यूज करने वाले हैं, इसके लिए हम लोग यूज करेंगे split mould. Split mould is a great way to cast complex shape और स्मॉल और to medium quickly and effectively, ठीक है। कोई भी आइडेंटिकल कंपोनेंट अगर आपके पास अवेलेबल है तो उसके लिए आप दो हाफ स्प्लिट बनाओगे, दो हा, दो हाफ Slider बनाओगे और उसको आप गाइड रेल के ऊपर स्लाइड कर सकते हो। देखो इधर इसको हाफ इधर स्लाइड किया, इसको हाफ इधर स्लाइड किया और बीच में कंपोनेंट रेडी हो जाएगा, ठीक है ना। लेकिन इसके लिए भी, इसको स्लाइड करने के लिए भी हम लोग केम पिन का इस्तेमाल करते हैं। उस केम पिन का कैलकुलेशन तो हमको पता होना चाहिए, we should have knowledge about the cam pin calculation, okay. तो चलो यहाँ पर Slider पिन के बारे में हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं, ठीक है। किसके बारे में बात करेंगे, Slider पिन के बारे में, ठीक है। तो इसमें कुछ थंब रूल है, आप चाहो तो कॉपी और पेन आप ले सकते हो। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर plastic mould design का कोर्स एक सितंबर से स्टार्ट होने वाला है, हर मंथ की एक तारीख को स्टार्ट होता है। तो इसकी लिमिटेड सीटें हैं, जैसा मैंने आपको बताया था। थर्टी डेज का कंप्लीट कोर्स है, ऑनलाइन लाइव लेक्चर मैं इसमें प्रोवाइड कराता हूँ, live Google Meet classes, lecture recording, complete ten folder course, component and source file for the practice. पाँच सौ रुपये इसका registration fees for securing seat, okay. इसके लिए Nx Unigraphics का नॉलेज होना आपके पास जरूरी है। अगर Nx Unigraphics का नॉलेज आपको है पहले से तो आप डायरेक्ट plastic mould design के कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। अगर नहीं है तो 15 डेज का मैं कोर्स कराता हूँ Nx Unigraphics का। इसमें 15 डेज के अंदर आपका Nx Unigraphics में कंप्लीट कैड वाला पोर्शन खत्म करा देता हूँ, ठीक है। इसके साथ मैं एट फोल्डर कोर्स भी प्रोवाइड कराता हूँ। तो double eight seven one five double one nine seven five पे आप जल्दी से कॉन्टेक्ट कीजिए, व्हाट्सअप पे मुझे कॉन्टेक्ट कीजिए, ठीक है। तो हम लोग कोर्स के रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन रहेगी मैं आपको व्हाट्सएप के थ्रू प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। चलिए मैं देख लेता हूँ एक बार कौन कितने लोग हैं जो बात कर रहे हैं, हमसे बात करना चाहते हैं। सर मेरा नाम हितेश माली है, ओके ठीक है। Sir next live lecture runner की कैलकुलेशन पर बनाइएगा। ऑफ कोर्स मैं कोशिश करूंगा कि रनर की कैलकुलेशन के ऊपर बनाऊं, ठीक है। इजेक्टर पिन कहाँ लगेगा होगा बेस में बताइए जो मोल्ड, ओके। शाहरुख खान जी, शाहरुख खान जी आपका सच में नाम शाहरुख खान है? कभी कभी मुझे डाउट होता है क्योंकि अधिकतर लेक्चर में आप अवेलेबल रहते हो, ठीक है। ओके भावेश मिश्रा जी जय हो बोल रहे हैं, जय हो।
ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हमारे पास ये स्लाइडर पिन है, ठीक है। अभी हम लोगों ने कितना देखा, अंडरकट के बारे में देखा, एक्सटर्नल और इंटरनल अंडरकट, दो तरह के अंडरकट होते हैं हमारे पास, ठीक है। उसमें हम लोग आज एक्सटर्नल अंडरकट के बारे में देखने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले हम लोगों ने स्प्लिट के बारे में देखा कि स्प्लिट में किसी आइडेंटिकल टाइप के कंपोनेंट को हम लोग दो हाफ स्प्लिट में निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ से देखो ये गाइड रेल है, ये गाइड रेल वाला पोर्शन है, इसको यहाँ से निकाल दिया, इसको यहाँ से निकाल दिया, ठीक है। चलो स्लाइडर पिन, स्लाइडर पिन, ठीक है। देखो जब भी हम किसी स्लाइडर पिन को आ, का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है अंडरकट, ठीक है। तो अंडरकट का मतलब कुछ क्लियरेंस लेके चलना पड़ता है, मतलब जब हम लोग स्लाइडर पिन का कैलकुलेशन करते हैं ना, तो स्लाइडर पिन के कैलकुलेशन में थोड़ा सा एंगल हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा लेते हैं, तो उससे अच्छा एंगल कैलकुलेशन से हम लोग एंगल ज़्यादा लेंगे, उससे अच्छा क्या करेंगे हम लोग अंडरकट की लेंथ को ज़्यादा ले लेंगे, ठीक है। अंडरकट की लेंथ फॉर एग्जाम्पल फाइव एम एम है, ठीक है, दो से तीन एम एम उसमें हम लोग क्लियरेंस लेंगे। क्या लेंगे, क्लियरेंस लेंगे, ताकि सेफ्टी से कोई भी कंपोनेंट आसानी से निकल जाए। क्योंकि अगर ये एस है, अंडरकट है, ये अगर पाँच एम एम अगर आपको रिमूव करवाना है तो पाँच एम एम का ही अंडरकट है, तो पाँच एम एम से तो आप दो या तीन एम एम ज्यादा ही अंडरकट को रिमूव करवाओगे ना, उसको मूव ज्यादा ही करवाओगे, ठीक है ना। चलो इतना समझ में आया, ठीक है। एंगल कैलकुलेशन अब देख लेते हैं। यहाँ पर एस जो है वो क्या है, अंडरकट का लेंथ है, अंडरकट का लेंथ है। एस वन यहाँ पर स्लाइडर स्ट्रोक है, तो यहाँ पर हम लोग कैलकुलेशन में जो लेने वाले हैं ना, वो क्या लेने वाले हैं, स्लाइड स्ट्रोक, स्लाइड स्ट्रोक लेने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि क्या होगा, S plus S S one क्या होता है, एस वन हमेशा क्लियरेंस को हम लोग उसमें ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो स्लाइडर स्ट्रोक जो होता है वो एस से बड़ा होता है, स्लाइडर स्ट्रोक एस से बड़ा होता है, ठीक है। यहाँ पर ए डिग्री, ए डिग्री क्या है, जो ए डिग्री है वो एंगल पिन का, एंगुलर पिन का जो एंगल है, ठीक है। ये एंगुलर पिन है, इसको cam angle भी बोलते हैं, स्लाइडर पिन भी बोलते हैं, कई नामों से इसको पुकारा जाता है, ठीक है। आपको जो ठीक लगे आप वो वाला यूज कर सकते हो, ठीक है, ए डिग्री। चलिए यहाँ पर थीटा वन का जो एंगल है ना, थीटा वन है यहाँ पर हील ब्लॉक का एंगल, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो भी ए डिग्री निकलता है, ए डिग्री जो भी निकलेगा, फॉर एग्जांपल आपका ए डिग्री कितना निकला, आपका ए डिग्री निकला ट्वेंटी डिग्री, तो यहाँ पर आप थीटा वन को कितना लोगे, ट्वेंटी प्लस टू, तो ट्वेंटी टू डिग्री का लोगे, ठीक है। चलिए चलो एक, एक थंब रूल है, चलो आपको इतना चीज समझ में आई, ठीक है। यहाँ पर फिर से बता देता हूँ, एस क्या है, अंडरकट है, एस वन क्या है, यहाँ पर स्लाइडर स्ट्रोक है। स्लाइडर स्ट्रोक कौन सा, जो एस में हम दो या तीन एम एम क्लियरेंस को जोड़ेंगे, ठीक है, जो हमने जोड़ा है, ठीक है। तो ये एस वन क्या हो गया, स्ट्रोक हो गया। चलिए ए क्या है, यहाँ पर एंगल है, एंगल पिन जो होता है, स्लाइडर cam angle का जो पिन होता है उसका एंगल है, ठीक है ना। यहाँ पर डी और डी वन इसका क्या है, डायमीटर है, क्या है, तो बेसिकली पिन का जो डायमीटर आपको दिख रहा है ना यहाँ पर, ये डी, तो यहाँ पर ये जो डायमीटर रहेगा उसका डी वन जो रहेगा, ये दोनों का जो फिटमेंट रहेगा वो क्या रहेगा, फिटमेंट रहेगा एस सेवन और जी सिक्स, क्या रहेगा, स्लाइड फिट एस सेवन और जी सिक्स, ठीक है। चलो यहाँ पर मैं बता देता हूँ एक बार, टेक्स्ट है हमारे पास, ठीक है, क्या बताया मैंने, एच सेवन, ठीक है, और जी सिक्स एंड जी सिक्स। यहाँ पर एस सेवन किसके लिए है, यहाँ पर एस सेवन है फॉर द होल, ठीक है, यहाँ पर जी सिक्स किसके लिए है, फॉर द शाफ्ट। अगर आपने इंजीनियरिंग पढ़ी होगी तो छोटी मोटी चीजें आपको पता होगी, ये हमको वेस्टरमैन टेबल के अंदर मिलती है, ठीक है, S seven for the hole, G six for the shaft, ठीक है, ये वाला फिटमेंट इसके अंदर लगता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर एक थंब रूल की बात करते हैं। चलो इतना समझ में आ गया ना, हील ब्लॉक का, हील ब्लॉक का एंगल जो रहेगा वो स्लाइडर के cam angle से दो डिग्री का तीन डिग्री का ज्यादा होगा, ठीक है। चलो यहाँ पर कुछ थंब रूल के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर थंब रूल है कि पंद्रह से पच्चीस डिग्री के बीच में हमेशा आपको क्या रखना है, cam angle का कैलकुलेशन आपका आना चाहिए। कितना आना चाहिए, पंद्रह से पच्चीस डिग्री के बीच में। अच्छा, पच्चीस डिग्री से अगर ज्यादा होगा तो क्या होगा, पच्चीस डिग्री से अगर ज्यादा होगा तो उसका इंक्लिनेशन ज्यादा हो जाएगा। इसका जो इंक्लिनेशन होता है ना, इसका जो घुमाव होता है, मतलब इसका जो एंगल होता है, मतलब इसका झुकाव जो होता है वो ज्यादा हो जाएगा। वो ज्यादा हो जाएगा तो वो स्लाइडर काम नहीं करेगा ठीक से, वो एंगल पिन जल्दी से तोड़ देगा, ठीक है ना। इसलिए पच्चीस डिग्री से ज्यादा हम लोग नहीं लेते, ठीक है। अंडरकट की लेंथ अगर ज्यादा होगी तो पच्चीस डिग्री से ज्यादा आएगा ऑफकोर्स, ठीक है। तो पंद्रह से पच्चीस डिग्री के बीच में आपका ए डिग्री का एंगल आना चाहिए, ठीक है। चलिए उसके बाद यहां पर एक चीज याद रखना, same material as the ejector pin when the diameter is larger than twenty M M. जब आपका जो एंगल होगा अगर ट्वेंटी एम एम से अगर कम होगा तो आप इजेक्टर पिन के लिए जो मटेरियल का यूज कर रहे हो, फॉर एग्जांपल सी फोर्टी फाइव या पी ट्वेंटी या फिर जो भी आप यूज कर रहे हो वो आप यूज कर सकते हो। लेकिन अगर यहाँ पर ट्वेंटी एम एम से अगर ज्यादा का अगर आपका आता है, ट्वेंटी एम एम से अगर ज्यादा का अगर उसका डायमीटर होता है तो गाइड पिन का मटेरियल जो होता है वही आप यूज करोगे। गाइड पिन के लिए हम कौन सा मटेरियल यूज कर सकते हैं, उसके लिए करते हैं ई एन थ्री फाइव थ्री। कौन सा, ई एन थ्री फाइव थ्री। यहाँ पर मैं फिर से एक बार बता दूं आपको, आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। यहाँ पर कुछ और खुल गया है, इसको हटा देते हैं, यहाँ पर करते हैं टेक्स्ट। चलिए कौन सा है, E N, E N three five three. ये किसके लिए यूज करते हैं हम लोग, ये गाइड पिलर और गाइड बुश के लिए मटेरियल का यूज करते हैं, ठीक है, for the guide pillar and and bush, okay, ठीक है। चलो यहां पर इतना समझ में आया, ठीक है ना, ये चीज समझ में आ गई। अच्छा, प-, पच्चीस डिग्री से ज्यादा का अगर एंगल होगा तो क्या होगा, पच्चीस डिग्री तो क्या हम लोग cam angle का इस्तेमाल नहीं करेंगे, राइट। हम लोग cam angle का वहां पर इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। वहां पर हम लोग इस्तेमाल करेंगे, क्या करेंगे, हाइड्रोलिक और न्यूमेटिक सिस्टम का इस्तेमाल करने वाले हैं हम लोग। किसका इस्तेमाल करेंगे, हाइड्रोलिक और न्यूमेटिक सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ की सभी चीजें समझ में आ गई, ठीक है। चलो अब यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक एग्जाम्पल है, बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिया है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, ये है cam angle, ठीक है। यहाँ पर इसको अगर मैं थोड़ा सा जूम करके अगर आपको दिखाता हूँ तो ये जो हैशिंग एरिया दिख रहा है ना आपको, ये देखो ये वाला, ये जो आपको बॉक्स कटे हुए दिख रहे हैं, तो बेसिकली ये क्या है, कंपोनेंट है। ये वाला क्या है, अंडरकट है। ये क्या है, पोर्शन अंडरकट है, ठीक है। चलिए यहां से लेकर यहां तक कितना है, अंडरकट है ये, ठीक है। चलो तो इस अंडरकट की लेंथ फॉर एग्जांपल 10 mm का अंडरकट है, कितना है, 10 mm का अंडरकट है, ठीक है। चलिए इसका ट्रेवलिंग लेंथ हमको कितना लेना पड़ेगा, मैं इसको प्लस पाँच एम एम ट्रेवलिंग डिस्टेंस ले लेता हूँ। मतलब इसका ट्रेवलिंग कितना करेगा, मतलब अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक अंडरकट 10 एम एम है तो पाँच एम एम में और ट्रेवलिंग कराऊंगा तो इसका जो ट्रेवलिंग डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा, ठीक है, 15 हो गया, ठीक है। चलिए उसके बाद यहाँ से स्पेस, जब आप कंप्लीट मोल्ड बेस का सिलेक्शन करोगे ना तो स्लाइडर का जो ये वाला पोर्शन है, स्लाइडर की जो लेंथ होती है ना, स्लाइडर की लेंथ को आप कम ज्यादा कर सकते हो, ठीक है, पहली बात। लेकिन वो डिपेंड करता है केविटी के ऊपर, केविटी के ऊपर डिपेंड करेगा कि केविटी की अगर लेंथ अगर ज्यादा है तो आप उसको वेरी कर सकते हो, लेकिन अगर उसकी लेंथ ज्यादा नहीं होगी तो आपको स्लाइडर का जो पिन रहेगा वो उतना ही रखना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है। क्योंकि ये वाली यहाँ से लेकर इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक की जो इसकी लेंथ होती है, होती है ना, इसको बोलते हैं वर्किंग लेंथ। इस वर्किंग लेंथ के ऊपर ही डिपेंड करता है हमारा स्ट्रोक, किसके ऊपर डिपेंड करता है, वर्किंग लेंथ के ऊपर ही हमारा स्ट्रोक डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए अंडरकट की लेंथ 10 mm है, ट्रेवलिंग लेंथ कितनी हो गई टोटल, 10 प्लस फाइव एम एम, तो कितनी हो गई, 15 एम एम हो गई। स्पेस कितना है, 40। स्पेस मतलब यहां से लेकर यहां तक का जो स्लाइडर का जो थिकनेस है ना, हाइट है ना, वो वाली हाइट कितना है, एच, ठीक है ना। तो एच हाइट हम लोग ले लेते हैं, चलिए एच हाइट ले लेते हैं। ये कितना है हमारा, 40 एम एम। लेकिन ये हम लोग कैसे लेंगे, ये हम लोग लेंगे जब हम लोग पूरा अपना मोल्ड कंप्लीट कर लेते हैं ना, तो ये हम लोग अपना हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर जैसे अंडरकट की लेंथ यहाँ पर देखो, अंडरकट की पोजीशन यहाँ पर है ना, तो यहाँ पर जितनी पोजीशन ली हमने उतनी पोजीशन यहाँ पर ऊपर ली है, तो इसकी लेंथ अपने आप आ जाएगी, ठीक है। और ऊपर ले सकते हो तो कूलिंग पाइप वगैरह भी तो आएंगे, दूसरे भी पोजीशन आएगी तो कूलिंग पाइप कूलिंग चैनल्स भी क्रिएट होंगे, ठीक है ना। तो उसके हिसाब से हमको इसकी लेंथ को डिसाइड करनी है। इसको कम लोग कम ज्यादा कर सकते हैं अगर हमको एंगल को मैनिपुलेट करना हो, ठीक है। एंगल को मैनिपुलेट करने के लिए हम लोग इसको कम ज्यादा कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो ट्रेवलिंग लेंथ है हमारे पास ये वाली, और उसके बाद ये वाली स्पेस है, ठीक है। तो ये और ये, तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं, अगर मैं ये वाले पोर्शन को अगर मैं इसको सीधा करूं, देखो ये वाला, ठीक है, ये वाले पोर्शन को अगर मैं सीधा करूं तो देखो ये हो गई, क्या हो गई, ट्रेवलिंग लेंथ, ठीक है, ये हो गई ट्रेवलिंग लेंथ। और ये वाला क्या हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो गया, ये ये हो गया स्पेस, ये वाली, ठीक है ना। तो इससे एंगल डिसाइड हो जाएगा, एंगल डिसाइड कर लेते हैं, चलो ठीक है। तो यहाँ पर एंगल के सामने जो रहेगा वो क्या रहेगा, परपेंडिकुलर रहेगा, सिंपल ट्रिग्नोमेट्री है, परपेंडिकुलर रहेगा। उसके जो साइड में रहेगा वो क्या रहेगा, बेस रहेगा, ठीक है ना। तो हमारे पास दोनों दोनों डिस्टेंस है, ठीक है। डायरेक्ट टेन थीटा का फॉर्मूला लगा सकते हो, कि नहीं लगा सकते बताओ? टेन थीटा का फॉर्मूला लगा देते हैं, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, ठीक है ना। ज्यादा कोई कठिन कैलकुलेशन नहीं है, ठीक है। आप अगर अलग अलग बुक में देखोगे तो अलग अलग आपको कैलकुलेशंस पता चलेगी, लेकिन सबसे सिंपल और सबसे जो अच्छी कैलकुलेशन है वो यही है, ठीक है। यहाँ पर टेन थीटा का फॉर्मूला लगाओ डायरेक्ट ही, आपका अंडरकट हो गया, अंडरकट और ट्रेवलिंग डिस्टेंस हो गई, ट्रेवलिंग डिस्टेंस और स्पेस, तो यहाँ पर ये हो गया परपेंडिकुलर, ये हो गया यहाँ पर आपका बेस, ठीक है। तो पी अपॉन में बी वाला फॉर्मूला आप लगा के देख लो, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर ट्रेवलिंग लेंथ आपकी 15 रखता हूँ, स्पेस अगर आपकी मैं 40 रखता हूँ, तो चलिए एंगल देखते हैं कितना आएगा। चलिए तो एंगल देखने के लिए मैं क्या करता हूँ, 1 मिनट, और यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, ट्रिग्नोमेट्री का एक कैलकुलेटर ले लेता हूँ, ट्रिग्नोमेट्री कैलकुलेटर, ओके। चलिए देख लेते हैं, हमारे पास एक बहुत अच्छा कैलकुलेटर है यहाँ पर, ये वाला, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया, देखो ये रहा परपेंडिकुलर, ये वाला यहाँ पर बेस है, तो ए यहाँ पर क्या है, परपेंडिकुलर है। ए कितना था, 15, ठीक है। बी कितना था, बी कितना है यहाँ पर, 40। चलिए तो एंगल कितना आया यहाँ पर, अल्फा एंगल कितना आया, 20.5 डिग्री आया ना, 20.5 डिग्री आया। चलिए तो यहाँ पर देखते हैं 20.5 डिग्री आया, ठीक है ना। 20.5 डिग्री का यहाँ पर आप ले लो, इसका एंगल ले लो, एंगल लेकर इसको आप डिजाइन कर सकते हो, आप कर सकते हो ना डिजाइन, ठीक है। अब उसके बाद हील ब्लॉक का एंगल कितना लोगे आप, 20 प्लस कितना लोगे हील ब्लॉक का एंगल, 20.5 प्लस 2 डिग्री, तो कितना हो गया 22.5 डिग्री। तो ये वाला एंगल कितना लोगे आप, 22.5 डिग्री, ठीक है। सिंपल सा एंगल कैलकुलेशन था, समझ में आया सबको, ठीक है। चलिए मैं देख लेता हूं एक बार आप लोगों को समझ में आया कि नहीं। चलिए okay, thank you so much for the support me, ठीक है। Prince Khanna ji thank you very much. और यहाँ पर आप लोग कुछ भी अगर आपको क्वेश्चन है, कुछ क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। अगर मुझे सपोर्ट करना है तो सपोर्ट करने के लिए आप यहाँ पर सुपर स्टिकर और ये चीज़ ले सकते हो, ठीक है। और सुपर चैट का भी इस्तेमाल कर सकते हो यहाँ पर आप, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच. तो यहाँ पर आ, हम लोगों ने अभी जो बात करी है वो किसके बारे में बात करी है, कैलकुलेशन के बारे में। तो इतना कैलकुलेशन आपको समझ में आया, ठीक है। चलिए और यहाँ पर कोई डाउट है तो कोई डाउट है तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, पूछ सकते हो, मैं आपकी क्वेश्चन देख लेता हूँ। कोई भी अगर आपको आपने क्वेश्चन पूछा है, चलिए आप पैटर्न डिजाइन क्लास लेते हो, ऑफकोर्स सर नहीं, आप ट्रैप पाइप का अंडरकट लिफ्टर कैसे रिजेक्ट होगा, हम लोग आगे बहुत सारे वीडियो लेके आने वाले हैं, डोंट वरी, ठीक है। आ, तो यहाँ पर देख लेते हैं लिफ्टर एंगल, और आगे हम लोग लिफ्टर एंगल के लिए भी कैलकुलेशन लेके आने वाले हैं। इवन जो मोल्ड की कैलकुलेशन होती है वो सभी चीजें लेके आने वाले हैं।
डोंट वरी, ठीक है। वाई दिस मटेरियल ओनली, अच्छा आप बोल रहे हो कि ई एन थ्री फाइव थ्री का आप लोग यूज क्यों करते हो। बेसिकली क्या होता है कि ई एन थ्री फाइव थ्री जो मटेरियल होता है वो स्टैंडर्ड मटेरियल होता है for the guide pillar and the guide bush, ठीक है। तो गाइड पिलर और गाइड बुश एक दूसरे के अंदर ट्रैवलिंग करते हैं, एक दूसरे के अंदर इंसर्ट करते हैं, ठीक है। तो वो एक दूसरे के अंदर इंसर्ट करेंगे तो बार बार स्लाइड करते हैं वो, ठीक है। तो उसमें क्या है, बेटर अलाइनमेंट के लिए, यहाँ पर भी तो अलाइनमेंट वाली चीज हो रही है। अगर मैं यहाँ पर ये वाला आपको अंडरकट के बारे में बताऊँ, देखो ये वाला जैसे अंडरकट दिख रहा है आपको, तो ये अंडरकट का इस कंपोनेंट के फेस के साथ आपका अलाइनमेंट सही होना चाहिए ना। तो अलाइनमेंट के लिए हम लोग यहाँ पर जो पिन का इस्तेमाल करेंगे, किसका इस्तेमाल करेंगे, उसी का इस्तेमाल करेंगे, अच्छी पिन का, अच्छे मटेरियल का इस्तेमाल करेंगे ताकि वो घिसे ना। अगर वो थोड़ा सा भी घिसता है तो आपके उसमें क्लियरेंस आएगा, क्लियरेंस आएगा तो यहाँ पर फ्लैशेस आएंगे, अगर यहाँ पर फ्लैशेस आएंगे तो यहाँ पर क्या है, ये मटेरियल भर जाएगा यहाँ पर। अगर मटेरियल भर गया तो फिर क्या मतलब है, ठीक है ना। आए समझ में इतना? चलिए एक बार फिर देख लें। स्लाइडर पिन का मैंने आपको थंब रूल बताया था 15 से 25 डिग्री, कितना बताया था, 15 से 25 डिग्री आपका होना चाहिए। अगर 25 डिग्री से ज्यादा अगर कैलकुलेट होता है तो आप क्या करोगे, आप हाइड्रोलिक और न्यूमेटिक सिस्टम का इस्तेमाल करोगे, ठीक है। 2 से 3 एम एम ज्यादा आपको क्लियरेंस लेना पड़ता है, लेकिन मैं तो 5-5 एम एम तक का क्लियरेंस ले लेता हूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, अगर आपका वो डिपेंड करता है। चलो यहाँ पर है एंगल पिन, ठीक है। एंगल पिन यूजुअली मतलब क्या होता है कि आप अगर इजेक्टर पिन का ही मटेरियल आप यूज कर सकते हो, अगर 20 एम एम से कम है, 20 एम एम से ज्यादा का रहेगा तो गाइड पिन का जो मटेरियल होता है, गाइड पिलर का जो मटेरियल होता है, और वही आप यूज करोगे, ठीक है, फॉर द स्लाइडर, ठीक है। चलो इतना समझ में आ गया। चलो इतनी चीजें आपकी क्लियर हैं, ठीक है। गाइड रेल, गाइड रेल के बारे में आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देता हूं। देखो बेसिकली गाइड रेल होता क्या है, ये जो आपका स्लाइडर है ना, ये स्लाइडर किसके बीच में यूज वो करता है, मूवमेंट करता है। ये स्लाइडर जो मूवमेंट करता है ना, वो करता है हमारे, वन मिनट, वो करता है गाइड रेल में। जो स्लाइडर है ना वो गाइड रेल में मूवमेंट करता है। चलो यहाँ पर जैसे कि स्प्लिट में आपको दिख रहा है, देखो तो ये है गाइड रेल। तो गाइड रेल का यहाँ पर कुछ थंब रूल है, ठीक है। थंब रूल बोल सकते हो कि यहाँ पर ये देखो, थंब रूल नहीं बताऊंगा मैं आपको, मैं आपको यहाँ पर कुछ इसके डिजाइन बता देता हूँ, ठीक है। चलो यहाँ पर मैं इसको यहाँ रख देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ। चलो आपको यहाँ पर ये दिख रहा है, यहाँ पर कुछ क्लियरेंस दिख रहा है, तो यहाँ पर क्या है, चैम्फर प्रोवाइड किया जाता है। और स्लाइडर का जो यहाँ पर कट वाला पोर्शन दिख रहा है ना, इस कट वाले पोर्शन में हम लोग क्या करते हैं, इस कट वाले पोर्शन में हम लोग थोड़ा सा कट देते हैं ताकि इसकी में फिटमेंट बिल्कुल सही तरीके से आए। एक, एक और बात, यहाँ पर जो स्लाइडर का जो फेस दिख रहा है ना, ये स्लाइडर का फेस और इस गाइड रेल का जो ये फ्रंट फेस है, दोनों के बीच में जो फिटमेंट होता है, ये भी कौन सा फिटमेंट होता है, ये होता है एस सेवन जी सिक्स ही होता है, स्लाइड फिट ही होता है, ठीक है। जो मैंने अभी आपको पहले भी बताया था कौन सा होता है, एस सेवन एस सेवन और जी सिक्स, ठीक है। चलो एस सेवन और जी सिक्स होता है, ठीक है। यहाँ पर एस सेवन किसका होता है? एस सेवन होता है गाइड रेल का जो फेस है वो वाला, और जी सिक्स किसका होता है? ये जो आपका पिलर दिख रहा है ये इसका होता है, सॉरी पिलर नहीं, ये स्लाइडर जो होता है इसका होता है, ठीक है। यहाँ पर आप क्लियरेंस तक दे सकते हो, पॉइंट फाइव तक का क्लियरेंस आप दे सकते हो आसानी से, ताकि स्लाइड कर जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम लोग बोल्टिंग का प्रोविजन दे सकते हैं, बोल्टिंग का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके अलावा देखते हैं और कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी तो बताइए मुझे। कोई भी क्वेश्चन अगर क्वेरी अगर आपको है तो आप मुझे बता सकते हो, ठीक है। यहाँ पर वन मिनट, चलिए तो मैं इनको प्रिंस खन्ना जी को थैंक यू बोल दूं क्योंकि इन्होंने हमको सपोर्ट किया है, बाकी आप लोग भी सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। चलिए नहीं आ, ट्रैप पाइप के लिफ्टर आ, बताइएगा। ओके ऑफ कोर्स मैं ट्रैप पाइप का लिफ्टर मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी, ठीक है। चलिए और उसके बाद यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर Slider angle calculation समझ में आ गया, ठीक है। चलिए तो हमारे पास कुछ कंपोनेंट है या फिर हमारे पास कोई एक मोल्ड है, मैं आपको उस मोल्ड को एक बार शो करता हूँ, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा और कुछ चीजें समझ में आएगी, वन मिनट, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर Slider angle calculation यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास एक स्लाइडर मोल्ड है, इस स्लाइडर को मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। सिंपल सा एक स्लाइडर का मोल्ड यहाँ पर मैंने एक बनाया है आपके समझाने के लिए, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ जरा, ठीक है। ये हमारे पास एक कंपोनेंट है, ठीक है ना, ये हमारे पास कंपोनेंट है, ठीक है। चलो इसको एक काम करते हैं, हाइड करते हैं। यहाँ से मैं इसको भी हाइड करता हूँ, इसको भी हाइड करता हूँ। चलो अगर मैं इसको ध्यान से देखूं तो यहाँ पर देखो, ठीक है, ये दिख रहा है, ये पिन, ये वाली पिन दिख रही है, ये इसको स्लाइड करेगी। अच्छा मैं इसको अगर बंद करता हूँ यहाँ से, ठीक है, अच्छा मैं इसको अगर स्लाइड करता हूँ यहाँ से, तो एक काम करते हैं, इसको स्लाइड करके देखते हैं एक बार, ठीक है। ये देखो, ठीक है, अगर कंट्रोल एच करके देखते हैं तो इसको पहले ये देखो, ये वाला अंडरकट है, ठीक है। इस अंडरकट में हम लोग सभी लेंथ को देखेंगे, ठीक है। चलो यहाँ से देखते हैं, सबसे पहले अंडरकट की लेंथ, अंडरकट की लेंथ कितनी है देखते हैं, one minute, control control H, ठीक है।
चलो कंट्रोल एच करके यहाँ से अंडरकट की लेंथ देख लेते हैं एक बार, इसको कर देते हैं यहाँ से एनालिसिस और यहाँ से इसकी लेंथ देखते हैं, ठीक है। मैं आपको कैलकुलेशन बता रहा हूँ कि कैलकुलेशन हम लोग कैसे करते हैं, ठीक है। इसका हम लोग पॉइंट ले लेते हैं ये वाला वन और यहाँ से टू, देखो इसका कितना है 9.6, ठीक है 9.6 है। चलो तो 9.6 का इसका क्या है, अंडरकट है, तो हम लोग इसको कितना ट्रेवलिंग कराएंगे, हम इसको करीब पाँच एम एम ज्यादा ट्रेवलिंग करा देते हैं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है ना। चलो तो एक काम करते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं स्लाइडर की लेंथ कितनी है। चलो स्लाइडर की लेंथ यहाँ पर कितनी है, वन मिनट, यहाँ से स्लाइडर की लेंथ देख लेते हैं, और ये है स्लाइडर, ठीक है। यहाँ से देखते हैं इसकी स्लाइडर की लेंथ, यहाँ से लेकर यहाँ तक का पोर्शन ले लेते हैं। चलो कितना है, यहाँ पर है थर्टी एट एम एम, चलिए थर्टी एट एम एम है, ठीक है। चलो इसका एंगल कितना डिसाइड होता है, चलो देख लेते हैं कि थर्टी एट प्लस कितना था, टेन एम एम था वो वाला, ठीक है। तो इसको एंगल कैलकुलेशन करके देखें इसका, वन मिनट, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक कैलकुलेटर देख लेते हैं एक बार। यहाँ पर हम लोगों ने इसको खोला था यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर कितना था, यहाँ पर था, अगर मैं यहाँ पर टेन एम एम, ठीक है, टेन एम एम लेता हूँ plus ten M M plus two M M, तो कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया, ठीक है। और यहाँ पर कितना था, थर्टी एट, ठीक है। कितना एंगल कैलकुलेट हुआ यहाँ पर, सत्रह दशमलव पाँच। तो यहाँ पर अगर मैं इसको अगर यहाँ पर बढ़ा भी सकता हूँ, इसको थोड़ा सा चेंज भी कर सकता हूँ। अच्छा, इसको मैं यहाँ पर पंद्रह कर दूँ, यहाँ पर अगर अंडरकट को मैं ट्रैवलिंग डिस्टेंस को अगर पंद्रह कर दूँ तो कितना आ रहा है, ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव डिग्री आ रहा है ना। यहाँ पर देखो पंद्रह एम एम कर दिया मैंने, इसको थर्टी एट कर दिया, तो अल्फा एंगल हमारा कितना आ रहा है, ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव आ रहा है, ठीक है। चलो एक बार देखते हैं, तो यहाँ पर हम लोगों ने देखते हैं कितना ट्रेवलिंग करवाया है, क्योंकि मुझे यहाँ पर याद नहीं है कितना ट्रेवलिंग मैंने इसको करवाया था। यहाँ पर मैंने इसको ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव, मतलब मैंने इसको ट्रेवलिंग कितना करवाया है, पंद्रह एम एम ही करवाया है, पंद्रह एम एम ट्रेवलिंग कराया, तो मेरा यहाँ पर ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव का एंगल है, ठीक है। चलो एक बार देख लेते हैं, देखो यहाँ पर इसको कर देते हैं, ये देखो कितना एंगल है, ट्वेंटी वन फाइव का, ठीक है। मतलब ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव का जब मैं इसको एंगल दूंगा तो ये यहाँ पर कितना ट्रेवलिंग करेगा आगे, ये ट्रेवलिंग करेगा पंद्रह एम एम, ठीक है। चलो इसको जैसे यहाँ पर दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसको मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। यहाँ से ट्रेवलिंग करेगा ये जाए, ठीक है, इसको कर देते हैं ओके, ठीक है। ये आराम से ट्रेवलिंग कर जाएगा, ये ऊपर कर दिया, ठीक है, ठीक है। समझ में आया इतना, देखो, ठीक है। इसकी पोजीशन ऊपर साइड पे होगी ना जब ये ओपन होगा, ठीक है, क्योंकि केविटी साइड क्या होगा, इसका खुलेगा, केविटी साइड यहाँ पर खुलेगा ये वाला पोर्शन। ये देखो कंट्रोल टी, इसमें मैं क्लिक करता हूँ, ये देखो ये यहाँ पर होगा इसका पोजीशन, इसको मैं कर देता हूँ ओके, कंट्रोल ठीक है, अभी मैंने इसको प्रॉपर तरीके से नहीं बनाया, सिर्फ मैंने कोर और कैविटी बनाया है आपको समझाने के लिए, ठीक है। चलो इसको अगर मैं इसको वायर फ्रेम में आपको बताऊं तो आपको थोड़ा सा और अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ से मैं एक काम करता हूँ, कर्व को हटा देता हूँ, कंट्रोल ए करके सभी कर्व को मैं कर देता हूँ हाइड, ठीक है। तो यहाँ से एक काम करते हैं, इसको नो फिल्टर सिलेक्शन करते हैं, यहाँ से इसको हटा देते हैं, ठीक है। चलो इसको मैं देखो एक बार, अ, फिर से अब मैं आपको मूवमेंट करके दिखाता हूँ तो आपको थोड़ा समझ में आएगा। देखो, ठीक है, अंडरकट रिलीज हो गया, यहाँ से देखो अंडरकट रिलीज हो गया, देखो, ठीक है। नीचे का ये पोर्शन क्यों दिया मैंने यहाँ से, तो क्योंकि हमारे Slider cam angle जो है ना वो आगे तक मूवमेंट करेगी, देखो आगे तक मूवमेंट करेगी तो आगे तक मूवमेंट करेगी, तो मैंने कोर प्लेट में क्या करा है, कोर प्लेट में से कुछ इसमें से पोर्शन को मैंने काट दिया है, ठीक है। चलो इतना समझ में आ गया। चलिए कोई क्वेश्चन क्वेरी अगर आपकी है, मैंने मिस कर दिया, आ, क्या मिस करा आपने बताइए। आमिर खान जी सर आपकी ये ऑनलाइन वाली वीडियो अवेलेबल है यूट्यूब पर, कौन सी ऑनलाइन वाली वीडियो बताइए मुझे, ठीक है। तो पहले बात तो आप कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी यहाँ पर पूछ सकते हो, उसके लिए चैनल को आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। अपने जो कॉलेज के फ्रेंड हैं, आपके जो इंजीनियर दोस्त हैं, आप उनको मैसेज कर सकते हो और शेयर कर सकते हो मेरे चैनल के बारे में, ताकि उनको टेक्निकल नॉलेज इन्फॉर्मेशन मिल सके, जो रियल, अ, बोल सकते हो इंडस्ट्रियल एस्पेक्ट से जो चीज़ होती है, ठीक है। तो आपको उनको थोड़ा सा बेनिफिट होगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इतनी हेल्प आप मेरी कर सकते हो कि आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे जो भी हैं आपके व्हाट्सएप ग्रुप हैं, जो टेक्निकल, अ, आपके जो दोस्त हैं, जो भी, अ, जो इंजीनियर्स हैं, उन पे आप मेरा चैनल शेयर कर सकते हो, ठीक है। चलिए और यहाँ से चीज़ें देखते हैं, यहाँ से इतनी चीज़ें समझ में आई जो मैंने आज आपको बताया, अंडरकट, ठीक है, स्प्लिट, तो अंडरकट कितने होते हैं, एक्सटर्नल और इंटरनल अंडरकट, ठीक है। स्प्लिट वाला पोर्शन, ये स्प्लिट को किस तरह से हम लोग करते हैं, तो उसमें भी हम लोग स्लाइडर पिन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। चलो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, देखो स्लाइडर पिन यहाँ पर दिख रही है, ठीक है, ये स्लाइडर पिन। और यहाँ पर हम लोगों ने बताया था थंब रूल के बारे में, 15 से 25 डिग्री के बीच में आपका कैलकुलेशन आना चाहिए, ठीक है ना। 15 से 25, 25 से अगर ज़्यादा होगा तो हम लोग क्या करेंगे, तो हाइड्रोलिक और न्यूमेटिक सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। ये देखो यहाँ पर गाइड रेल और यहाँ पर है हमारा एंगल कैलकुलेशन के लिए एक एग्जांपल लिया था हम लोगों ने, ट्रेवलिंग लेंथ 15 एम एम और स्पेस हमारी 40 एम एम। सिंपल सा ट्रिग्नोमेट्री का यूज करो, टेन थीटा का फॉर्मूला लगाओ और आपका काम हो जाएगा, आपका एंगल कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। ज़्यादा बड़ी बड़ी कैलकुलेशन पे जाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। स्टार्टिंग ऑनलाइन क्लास, अच्छा आप, अ, ज्वाइन कर सकते हो, जो भी हम कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं plastic mould design का, 1 सितंबर से स्टार्ट है, 500 रुपये इसकी रजिस्ट्रेशन फीस है, ठीक है। जैसा मैंने आपको बताया व्हाट्सअप पे आप मुझे मैसेज करो फॉर गेटिंग सिलेबस, आपको सिलेबस चाहिए तो, ठीक है ना। और यहाँ पर आप एक काम कर सकते हो, Nx Unigraphics का अगर आपको नॉलेज पहले से है तो आप plastic mould design का कोर्स डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन अगर आपको plastic mould design Nx Unigraphics का नॉलेज नहीं है तो आप पहले Nx Unigraphics का नॉलेज ले लो, 15 डेज का जिसका कोर्स रहता है, 8 फोल्डर कोर्स में आपको साथ में भी उसके प्रोवाइड कराता हूँ, ठीक है।
चलिए, और अगर आपको मेंबरशिप लेनी है तो आप मेंबरशिप ले सकते हो। मैं बता देता हूँ, कुछ एडवांस लेक्चर आपको मिलेंगे, बहुत ज़्यादा एडवांस हैं जो लेक्चर, ठीक है। तो यहाँ पर आप जाओ TechDesign Study पर, यहाँ पर यूट्यूब पे आप जाओगे TechDesign Study, ठीक है, और यहाँ पर आपको ये लोगो मिलेगा, इसके ऊपर आप अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आप ज्वाइन बटन पे क्लिक कर सकते हो। और जो भी मेंबरशिप आपको, आपको लगती है, सिल्वर से लेकर डायमंड तक, सिल्वर मेंबरशिप से लेकर डायमंड तक की कोई भी मेंबरशिप अगर आप लोगे तो उसमें आपको अलग-अलग बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। सिल्वर के पर अलग-अलग है, यहाँ पर आपका गोल्ड लेवल अलग-अलग है, डायमंड लेवल अलग-अलग है, तो इसमें आपको अलग-अलग चीजें मिलेगी, ठीक है। और आप कुछ एडवांस लेक्चर ले सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, ये देखो Nx Unigraphics advance lecture for members only, यहाँ पर plastic mould design advance lecture for members only, ठीक है। तो यहाँ पर आप इनको एक्सेस कर सकते हो। तो आगे मैं और सिमुलेशन के वीडियो भी लेके आने वाला हूँ, साथ में Nx Unigraphics के भी वीडियो लेके आने वाला हूँ, जिसको, जिसमें मैं कंप्लीट Nx Unigraphics को आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। और plastic mould design, press tool, H P D C, jig and fixture, बहुत सारी चीज़ें जो एडवांस, लेकिन वो सिर्फ मेंबर्स के लिए होंगे, तो आप जल्दी से जल्दी कर सकते हो। बाकी तो ऑनलाइन लेक्चर मैं ले रहा हूँ, अगर आप पैसे अगर आप नहीं करना चाहते अगर वेस्ट, या फिर आप सोचते हो कि मतलब मैं मेंबरशिप लेकर मुझे कोई फ़ायदा नहीं होगा, तो आप ऑनलाइन लेक्चर तो आप कर ही रहे हो। बाकी अगर मेंबरशिप लोगे तो मेरा सजेशन ये रहेगा, मेंबरशिप में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा if you are belong to the mechanical engineering, ठीक है। चलिए, तो आज का लेक्चर हमारा यहीं तक रहेगा। आज का लेक्चर हम लोग खत्म करते हैं फिर, ठीक है। तो आपको मेंबरशिप लेना है तो मेंबरशिप ले सकते हो, और उसके बाद आप अगर ज्वाइन करना चाहते हो कोर्स को तो कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें लाइव लेक्चर मैं लेता हूँ, ठीक है। देखो फिर से एक बार बता देता हूँ, ये वाला ये, ठीक है। चलो यहाँ से इसको कर देते हैं माइनस, ठीक है। देखो चलिए, तो आज का लेक्चर यहीं पर खत्म करते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग, ठीक है। ओके दोस्तों, थैंक यू सो मच। कल फिर मिलते हैं। मैं एक दो दिन से मिल नहीं पाया था वैसे, क्योंकि मेरी थोड़ी, अ, हेल्थ इशू था, तबीयत मेरी खराब हो गई थी इस कारण से, ठीक है। चलिए ओके दोस्तों, बाय बाय।